में प्यारे बच्चियों, मेरा नाम सांदीब कौर है, मैं बतौर वकेशनल ट्रेनर हेल्थ केर देतारते काम कर रही हैं, पंजाब स्कूल एजूकेशन बोर्ड दे अंदर. आज मैं तो अडेनाल, जिस टौपिक उपर विचार सांजे करन जा रही हैं, वो है रोल ओफ होम हेल्थ एड. इस टौपिक नूँ समझन तो पहला आपा यह दिखांगे कि इस प्रेजेंटेशन दे अखीर तक आपा की की सिख लवांगे. सब तो पहला, होम हेल्थ एड की है इस ते बारे जानना के, identify the role and functions of home health aid. एक होम हेल्थ एड दे, role शतलब कामते functions कीने यह दे बारे जाननाल के, identify the qualities of home health aid. एक home health aid जा home health aid डर्दे विच केड़े गुण होने चाहिए देने, की qualities होने चाहिए देने इदे regarding पड़ांगे Prepare a daily care plan of patients Patients दा daily care plan किमें बनोना है इदे बारे जाना आगे Describe patient's safety जिदों आसी care provide का रहे है ते patient's safety किनी जरूरी है क्यों जरूरी है इस परे जाना आगे Identify basic components required for patient comfort Patient दे comfort दे लई जड़े basic component मुझले component चाहिए देने ज़ा मुझले केड़े हिस्से ने patient दे अराम दे लई ओ जाना आगे Collecting the specimen ते अलग लग samples ज़ा specimen किमें collect करने ने ओदे वेचे Home Health Aider दी की duty या ओदे बारे जाना आगे So समको पहला Home Health Aid जा फिर Home Care It is a health care or supportive care provided by a professional caregiver in the individual home where the patient or client is living यह किया इन्हों आपा Health Care जा स्पोर्टिव केर दे नाम नाल भी जान दे है यह केर एक professional caregiver दे वलनों किया दित्ती जान दिया Professional caregiver मतलब जिनने professionally तो और ते इस care नों किया पढ़िया है और समझे आए कि केड़ी केर असी क्यों परवाइड कर दे है ते ओधे नाल पेशन नों की फैदे हैं देने एक professional caregiver दे तो और ते एक care जड़िया दित्ती जान दिया किसे भी परसंदे कार विच जाके भी किया एक care जड़िया प्रोवाइड किती जा सक दिया It is also known as domiciliary care, social care, in-home care, HHC इन्हों अपा होर भी कई अलग-लग नाम देनाल किया जान देया जिमें domiciliary care हो गया, social care हो गया, in-home care हो गया, HHC हो गया जा फिर home health aid और home care हो गया Next is role and function of HHE एक home health aider दे जाएक home health aid दे की role ने की काम ने की functions ने सब तो पहला providing health care services in patient's residences यह जड़ी care हा एदे नाम तो ही पता लगदा है कि ए patient दे कार दे वेचिए care जड़िया दित्ती जा सकती है Next, transporting and accompanying patients to doctor's office और to hospitals अगर patient नों कदी और doctor दे office तक लेके जाना, जा हो ऑस्पिटल लेके जाना तो ओधे वेच किया, transporting ते वेच भी किया एक home health aid और चेड़ा है help करता है administer simple prescribed medications So, एवे एक home health aid और दी duty है कि ओने किया जड़िया डॉक्टर दे वलनों प्रिस्क्राइब किती है गईया दवाईया ने ओ किया पेशन नों देने आने अपने तौरते, अपनी मर्जीनाल, कोई भी medicine जड़िया एक home health aid नहीं दे सकता ओ धवाई दे सकता जड़िया डॉक्टर दे वलनों किया प्रिस्क्राइब किती गईया Next, assist clients with personal care activities जड़ा एक client आ, साथा patient आ, उन्हों दे परसनल केर दिया एक्टिविटीज ने ओदे विछ वी किया एक home health aid किया, help करता है जबें उन्दी कॉंबिंग होगी, जा उन्ने खाना खाना होगया, जा उन्दी बातिंग होगी पर्सनल केर एक्टिविटीज ने ओधी विच वी एको होम हेल्थेटर किया help करता है Monitor vital signs and report on their condition यह होम हेल्थेटर दी duty है, role है क्यों ने किया जड़े vital signs ने, साधे जड़े 4 vital signs ने temperature, blood pressure, respiration and pulse rate इन्हों note करना है और इन्हानों record वी करना है Maintain patient's care records and document provider services यह वी एक होम हेल्थेटर दा रोल है कि उन्हें किया patient दे जड़े care दे record ने उन्हानों maintain भी करना है जड़िया services उन्हें provide कितिया ने आपड़े patient नो आपड़े client नो उन्हानों भी किया document दे उपर record करना है means recording and reporting वी किया एक रोल होम हेल्थेटर दा assist patients with mobility and physical therapies or exercises जड़ा patient है उन्हें किया help करनी है होम हेल्थेटर ने उन्हें mobility दे वेच जाँ फिर अगर उन्हों कोई physical therapy दे नेड़ा उन्हों physical therapy करौन दे वेच किया assist करना है ठीका अगर उन्हों कोई exercise डॉक्टर ने क्या करना है दोस एकसाइज नो करन्दे वेच विखिया उन्हें help करनी है next instruct and console patients and families on diet and exercise जड़ा patient है और जड़ी patient दी family है उन्हां दी counseling भी करनी है उन्हां नो instruct भी करना है कि केस type दी diet जड़ी है उदेली important है और किस तरह दी exercise जड़ी होदेली important है जड़ोरी या ताँजोधी health नो maintain करके रख्या जा सके collect routine specimens जड़े routine ली अगर डॉक्टर ने कहे या कोई sample लेने जमें कई वरी कोई blood sample लोड हों दिया test करोना होंदा जा कई वरी कोई sputum sample चाहिए होंदा so different different type ते जड़े लग-लग timing से जड़े sample चाहिए देने उनना samples नो collect करके laboratory वेच पे जनावी एक home health एटर दे किया duty है और उदा important rule प्रवाइड companionship and basic emotional और psychological sport sometime patient किया सही feel नहीं करदा ठीक feel नहीं करदा किसे चीज नो लेके प्रिशान हुनदा है जा अपनी disease नो लेके योवरी हुनदा है ते उस time ते उननों किया आपा उन्दी company देनी है company देन दे नाल नाल उन्हों emotional sport वी देनी है उन्हों psychological sport वी देनी next is qualities of home health aid so एक home health aid जड़ा है उदे विच केड़े केड़े गोन होने जुरूरी ने सबतो पहला love for the fellow man जड़े ओदे नाल वाले साथी ने उन्हों दे प्रतिवी किया प्यार दी पावना जड़ी रखनी है honesty हुना चाहिदा है honesty एक बहुत important जड़ी quality है loyal भी हुना चाहिदा है loyalty so honesty and loyalty जड़ी हुनी चाहिदी है एक home health aid दे वेच वो अपने काम प्रतिवी इमानदार हुना चाहिदा है अपने patient प्रतिवी इमानदार हुना चाहिदा है discipline and obedience वो time दा पबंध हुना चाहिदा है जड़ी है services जड़ी केर जिस time ते देनिया ने उन्हों फॉलो करदा हुना चाहिदा है alertness वो अपने आले द्वाले नू लेके alert हुना चाहिदा है उन्हों पता हुना चाहिदा है कि case time वो ने केड़ा decision जड़ा है लेना technical competence जुनिया मी techniques ना रिलेटिव जड़ियां devices ने उन्हों दे वेच ओ किया उन्हों competency होने चाहिदा for example आजकल electronic devices आगियाने blood pressure, digital आगेने thermometer वी electronic आगेने उन्हों उन्हों यूज किवे करना है उन्हों दी care किवे करनी एदी knowledge किया एक home health एडर नू होनी चाहिदी adjustability और किया home health एडर दी वेचे quality होनी चाहिदी कियो flexible होवे adjust कार सकता होवे confidence होना चाहिदा है अगर confidence होएगा ता ही हो आपने काम नू किया पूरी आतम विश्वास दे नाल ते वही बधिया तरीके नाल किया कार सकेगा resourcefulness उन्हों पता होना चाहिदा है कि आपने समे नू और जड़े उदे कुल सुरोत ने उन्हों नू पेशन्स होना चाहिदा है उदे वेच कि अपने सारी आपने सारी या services जड़िया ने प्रवाइड कार सकेगे अगर patient एक तो दो वार एक की question नो पूट कार दा है ते प्यार नालो दा answer दे सके यह निकियों खिजे कि मैं ते हुने आंसर दिपता सी दबारा मनने question पूट कार लिया है यह गालनों हमेशा ते आँच रखना है कि अगर patient जड़ा है ओ बमार है ओ बार बार आपनी disease नाल रिलेटर्ड ज़ा कोई अगर सानू question कार दा है ते ऐसी patients दे नालो दा answer भी किया देना है सिंपती होनी चाहिए दिया सानू patient दे प्रती ते सब तो important जड़िया किसे नो care प्रवाइड करन तो पहलना एक जड़ा home health एडर हा उधी आपनी में physical and mental health जड़िया कुझ होनी चाहिए दिया physically भी healthy होना चाहिए और mentally भी healthy होना चाहिए next is care plan so care plan अपा अगे भी पढ़या होगा जा मतलब किसे भी कामनों करन दे लई साड़ी जड़ी planning होनी है वो बहुत ज़रूरी है ते उधे बास्ते कुछ steps होनी है so care plan जड़ा है nursing sisters दे help दे नाल बना सकते है जहां doctor दे नाल मिलके अपनी health team नाल मिलके जड़ा है इन्हों बना सकने है क्योंकि एकल्ला एचे-चे जड़ा है वो अपना care plan नहीं बना सकता ज़ता कुन्हों नहीं नहीं पता कि doctor ने में की SS कीता है nurses ने में की SS कीता है और की होदा डाइग्नोजा उन्हा दे नाल अपनी health team नाल मिलके आपा care plan बना के तो पूरी जड़ी planning करके care जड़ीया provide करनी है आपने patient नो सो दे कोशे steps ने इन्हों आपा short form जभी जाद कार सकते हैं कि A, D, P, I, E सो ए प्रोसेस देड़ा इदे according आपा कर देया A for assessment means patient नो assess करना कि उन्हों problem किया then D for diagnose diagnose बना पहला assess करना कि की changes हो देवेच आयाने diagnose बना ना कि actuals की problem ने then P for planning कि plan करना कि इन्हों आपा इदे वास्ते patient की में help कार सकते हैं केडी केडी उन्हों केर दी लोडा planning तो बाद implement जो असी plan किता हो असी लागू वी करना है और implement करन तो बाद आई तो बाद E E for evaluate कि review करना कि जो असी काम कीते हैं जो असी care provide कीते हैं ओधे according जो नतीजे सामड़े आने चाहिए दे सी ओ आये हैं जे नहीं आए ते क्यों नहीं आए असी दबार तो सारा plan review करांगे और अगर सेम नतीजे सानों मिल गया अगेन असी सारा plan review करांगे कि हो असी की की कर सकते हैं ते ओधे लही असी prevent errors and harm असी उसारे errors जड़े हो सकते ने उनना नों prevent करांदी कोशिश करनी हैं और reduce risks सो patient safety की है patient safety is the absence of preventable harm to a patient during the process of health care जितो असी health care provide कार रहे हैं उधो patient safety दा मतलब जेडियां में नुकसान पचा सकते हैं जा नुकसान पचा सकते हैं ततने उनना नों patient दूर करना for example सानों पता है कि patient walk कार रहा है वो old है और वो walk करना लो walk कार रहा बट असी अगे देखिया है कि floor किया वेटा उधे उपर किया कुछ liquid जड़ा है उँ spread होया है टुला है तो असी की कार सकते हैं floor नो clean कार सकते हैं जा पेशन दी company कारके उन्हों side तो नगा सकते हैं तो यह किया preventable हाँ किसी उन्हों तिलकंतों डिगंतों किया बचाया तो यह किया patient safety हूर अपा की कार सकते हैं जदो आपा कोई भी medical procedure करना है तो आपा verify कार सकते हैं कि कि यह सही procedure है और किमे किमे करना है ठीका फिर असी cross infection नो prevent करने ले प्रॉपर hand washing कार सकते हैं तो यह सारा कुछ किया patient दी safety या किसी errors से harm नो में prevent करना है जड़े risk हो सकते है और ना नो में किया reduce करना है जिनना नो आपा कार सकते है so next is basic components of comfort patient दे comfort दे लई केड़े केड़े हिस्से ने मुढलिया चीजा ने जड़िया की मरीज नो अराम पचा सकते हैं सब तो पहलना ते room temperature अगर room दा temperature बहुत गरम जहां बहुत ठंडा होगा ते मरीज भी अराम नहीं कर सकेगा next is humidity अगर humidity दी भी जड़ी है गिया मातरा जड़ी रूम विच सही नहीं होएगी तो भी patient नो अराम नहीं करन देगी next is a door अगर बहुत bad door आ रही है गंदी smell आ रही है तो ओदे नाल की होगा patient uncomfort फील करोगा तो ओदे ली भी किया असी ए चीज़ां दा त्याम नखना है क्यों होगी a door आ रही है तो दे वस्ते सी रूम फ्रेशनर दी वर्तो कार सकते है खिड़की अगर किसे साइड दो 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 बाहरों को यद्दा दी a door आ रही है next is dust अगर कमरे वेच डस्त तो उदे नाल भी किया patient irritate होएगा और उन्हों में comfort नहीं मिलेगा electricity अगर वेच लाइटनिंग दा सही परबांद नहीं है तो ओवी उदा comfort जड़ा है patient नहीं मिलेगा for example अगर light बहुत काटा patient चाल रहा है उन्हों सही दिखाईने दे रहा अगर बहुत तेज आओ दिया अखा में चिवाज रही है तो ओवी उन्हों comfort नहीं दाएगी cleanliness of the room room दे वेच cleaning cleaning है जा नहीं है एवी चीज डेडिया उदे किया comfort दे नाल related noise अगर बहुत sure श्राप भाए तावी patient अराम नहीं कार सकेगा comfortable bed अगर उन्हों बेड भी comfortable नहीं है मालो बिस्तरी सही तरीके नाल नहीं हुगी चिया उपर चदर खिल रही है उदे विच wrinkles नहीं वाट पहे ने तो ओवी मरीज नो किया अराम नहीं करन देंगे पेशन नो comfort परवाइड करना ते इस ना सारी अंकल लाना त्यान रखना है तावा जो किया वो comfortably rest कार सके ते वो छिती ठीक होए अगर वो नहीं comfort नहीं मिलेगा मरीज नो तो बार बार irritate होएगा next is collecting the specimen so कोज तरान दे sample sometimes किया patient दे अपानू collect करके दे investigations दे लई पीज नहीं पहते ने ओदे वीच केड़े केड़े sample हो सकते ने urine sample हो सकता है stool sample हो सकता है sputum sample हो सकता है और blood sample हो सकता है उना पाइना नो इक एक करके पढ़ांगे सब तो पहला किया urine sample जूरन दे आपा किया तीन अलग लग तरान दे sample जड़ेया collect कार सकते है depend करदा है कि किमेधी investigation जड़ेया चाही दिया डॉक्टर ने की recommend किता है वो दे according यसी जड़ेया sample हो collect कर देया सब तो पहले टाइप किया single urine specimen second is midstream urine specimen and third is 24 hours urine specimen so एक किया single urine specimen मतलब sample single urine specimen means the amount of urine voided at a time एक समय ते जिनना मी urine voided किता जानदा patient वलो उननू collect कर के ते आपा किया sample दे लेई पेज देना usually the morning specimens are collected ज्यादा तर किया morning time दे जड़े specimen नननू collect किता जानदा है an amount of 100 to 120 mls or ml urine will be sufficient for the usual test ज्यादा तर हंडर तो 120 mls जड़े urine देया ओ sufficient उन देने test वास पे so second कियेगा midstream urine specimen midstream urine specimen जड़ा method आएगा एक कल्चर दे वास्ते किया यूज किता जानदा है ते एदे विच कियेगा है कि पेशेंट नू की बुले है ना it continues to void into the container पेशेंट नो की बुलिया चानदा है कि थोड़ा urine नो पहले वाइड कार लगे and then जो mid वाला urine उन्हों किया उस urine दे सैंपल नो किया कंटेइनर दे विच क्लेक्ट करें so mid stream urine जड़ा है फिर सैंपल दे लई पेजया जानदा है sometimes catheterization may be necessary to get specimens from unconscious patient करेवरीं की हुन दा है कि unconscious patient दे विच किया catheterization करंदी लोड उन दिया तांकि उनना दा है जड़ा urine sample है वो प्लेक्ट किता जा सके so next is 24 hours urine specimen 24 hours urine specimen की हुन दा है जड़ा किया 24 कंटेदा specimen जड़ा है collect करके ते असिंकिया पेज दे आँ सैंपल दे वासते टेस्ट दे वासते so कोज कही वरी की हुन दा है जड़े कोज specimens हुन दे ने जड़ा 24 hours urine specimen हा इन्नों collect जदो असी कार दे हां sometimes दे वेच को जड़ा प्रिजर्वेटीव सा नुकिया mix करने पंदेने वो प्रिजर्वेटीव क्यों mix करने पंदेने ता जो it is necessary to add preservatives to the urine to prevent decomposition and multiplication of bacteria ता के जड़ो यूरन जड़ा कोंटेनर वेच कोलेक्ट किता है तो उसे यूरन दी decomposition ना होँए जहां फेरो देवेच बेक्टेडिया जड़ेने multiply ना हो जान ता करके जड़ो प्रिजर्वेटीव जड़ेने यूरन देवेच एड़ कर देया so केड़े केड़े प्रिजर्वेटीव हो सकदेने toline हो गया boric acid, hydrochloric acid, formalin and chloroform so next is the stool specimen so stool specimen जड़ेक्ट करन देले सानु किया कोज articles दी require हों देने वो केड़े केड़े हो सक्देने waterproof disposable containers or wide mouth containers are provided with necessary instructions जड़ा patient उननु किया wide container wide mouth containers जड़े जड़े waterproof disposable containers ने उन किया patient नो provide करने ने तांके ओदे वेच हो अपना stool specimen जड़ा है collect कार सके जहां फिर की है the patient passes stool in a clean bed pen जहां फिर patient जड़ा है clean bed pen देवेच भी एh stool जड़ा है पास कार सकता है a small amount of stool is removed with stick or spatula and is placed in the container असी एक stick spatula दी मददे नाल स्टूल आ ओदे विच्व थोड़ी जड़ी amount जड़ी रिमोव कार सकते है तो amount जड़ी remove किती है container दे वेच किया collect कार सकते है discard the stick in the waste bin then ओजड़ी stick samples जड़ा waste bin दे वेच किया discard कर सकते है so यह की हो गया stool specimen next is sputum specimen sputum specimen दे वास्ते भी सानू किया कोछ articles दी लोर हूं दिया waterproof disposable sputum cups और wide mouth container are used to collect sputum specimen कई वरी waterproof disposable cup जा फिर wide mouth container जी नीड पेंदिया तांके sputum जड़ा है collect किता जा सके a large container is required if the physician desires to have the total sputum expected in 24 hours कई वरी सानू large container दी लोड पेंदिया अगर physician ने means अगर doctor ने क्या होए कि पूरे चवी कंटेदा sputum जड़ा है ओधा असी specimen collect करके पिजना है जुदो असी specimen collect करना है तो कोछ instructions देडिया patient नो देनिया the patient should be given the container on the previous evening पली evening देवे चसी नो container and instructor to raise the material from the lungs by coughing and not simply expectorating the saliva or discharges from the nose or throat असी patient नो कहना है क्यों cough करे cough करके lungs वाला material जड़ा है उन्हों कंटेइनर देवेच collect करे only जड़ा माउथ दा saliva आए उन्हों collect नहीं करना the sputum should be collected in the morning before brushing the teeth and taking the food sputum जड़ा सी collect करना है but कोई भी antiseptic जड़ा है वो नहीं यूज कर सकते to collect the sputum from a young child अगर असी young child थे वेच sputum नो collect करना है तो अधे वास्ते वी सानूं कोच articles भी लोड हुन दी है use a cotton applicator वो दे वास्ते आपा cotton applicator नो यूज कर सकने है and a test tube एक test tube दी जरूरत हुना when the sputum is cuffed अप जड़ों ही young child sputum नो cuff करेगा wipe of the sputum with cotton applicator cotton applicator देना अनसी नो sputum नो wipe कर लेंदे है and is dropped into the clean test tube clean test tube दे वेच इनू किया उस sputum sample नो राख दिन दे close the test tube with the cotton plug and test tube नो उसी cotton plug देना close करते दे so next is the blood sample sometimes normally blood samples रड़े ने उन laboratory technicians दे द्वारा ही collect किते जांदी ने but occasionally कई वरी home health eater नो ही collect करन दी responsibility दे दिती जांदी या अगर उन्हों प्रापर ट्रेणिंग होए so ए डिपेंड करता है कि hospital दी routine किया hospital अलाव करता है कि home health eater collect कारके sample पे जे blood नहीं so blood should be collected with aseptic technique blood नो अपाँ aseptic technique नो use कर दे हुए ही collect कर सकते है it should be collected with dry syringe or with a syringe rinsed in saline solution to prevent hemolysis of blood so ए कईवरी dry syringe दे नाल में collect किते जांदे या जो syringe आ उन्हों blood दी है molysis ना होवे उस्रीज नो prevent करन दे ले saline solution दे नाल उन्हों कईवरी syringe नो rinse किता जांदा है so normally blood specimen दे ने वो technician दे द्वारा laboratory technicians दे द्वारा ही लाए जांदे ने but किसे times आन्नों ने responsibility ने भौनी प्या सकती so अचली इना ही next is question दी at the end मैं तो नो कुछ question पुट करन जा रही है hope so कि तुसी जो भी पहले learn किता है सारा अज समझा है तुसी ओस्दे दार देना questions the answers दे दे पाओगे so तो आडी reason दे ली first question is what is the other name of home health aid second is at least two functions of home health aid and least any two qualities of home health aid fourth question is and least any two steps of care plan fifth is why patient's safety is required sixth is and least any two components of patient's comfort seventh is seventh is and least any one preservative require for urine specimen eighth is which article is important for sputum specimen ninth is name the last process of care plan and and tenth is which article is important for blood specimen thank you and to you